नमस्कार बच्चों, उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। परीक्षाएं पास में आ गई हैं और मेहनत लगातार जारी रखिए। समय बहुत कम बचा है, आपको सारे टॉपिक कंप्लीट करने हैं, रिवीजन करना है और हर एक टॉपिक को जो है कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए समझना है, तभी आप एग्ज़ाम में जो है अच्छे से लिख पाओगे, अच्छे से अपना जो एग्ज़ाम में प्रदर्शन कर पाओगे। बच्चों, हमने दो लेक्चर MCQs के पढ़ लिए हैं। पहला लेक्चर हमने पढ़ा था सॉलिड स्टेट का, दूसरा सॉल्यूशन का। आज हम चर्चा करेंगे Unit 3 विद्युत रसायन के MCQs के बारे में, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के बारे में। हम सीरियल वार पढ़ रहे हैं सारी यूनिट के MCQs. चलिए, आपके सामने आज हाजिर है क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन हाजिर है electrochemistry का। E zero equal R T by N F log K C. ये क्या है? गिब्स समीकरण है, गिब्स हेल्महोल्ट्ज समीकरण है, या फिर नर्नस्ट समीकरण है, या वैन डर वाल्स समीकरण है? कौन सी समीकरण है ये? तो ये जो है इसको कहते हैं नर्नस्ट समीकरण। किस क्या कहते हैं? नर्नस्ट समीकरण कहते हैं इसको, नर्नस्ट, नर्नस्ट समीकरण कहते हैं। र भी आ जाएगा, नर्नस्ट समीकरण कहते हैं। दूसरा है आपके विशिष्ट चालकता की इकाई। विशिष्ट चालकता की क्या इकाई क्या है? ओम इनवर्स है, ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स है, ओम सेंटीमीटर है या ओम सेंटीमीटर इनवर्स है। विशिष्ट चालकता की इकाई क्या है? विशिष्ट चालकता, विशिष्ट चालकता विशिष्ट प्रतिरोध का व्युत्क्रम होती है। तो विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक ये है, तो विशिष्ट चालकता का मात्रक होगा ohm inverse centimetre inverse, ohm inverse centimetre inverse विशिष्ट चालकता का मात्रक है। सारे मात्रक याद करना। गलित सोडियम क्लोराइड निम्न के द्वारा विद्युत प्रवाहित करता है। सोडियम दो प्रकार से होता है, एक तो ठोस सोडियम और एक गलित। ठोस सोडियम, ये बात कर रहा हूं मैं ठोस सोडियम की, और एक गलित, गलित सोडियम, गलित सोडियम आयनों के रूप में कहाँ पे? एक्वस, एक्वस फॉर्म में है। के, कैसे? एक्वस फॉर्म में। तो सॉरी, गलित सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड की बात कर रहे हैं, NaCl की, NaCl की, ये सॉलिड NaCl है। और यहाँ पर Na plus और Cl minus aqueous solution में, एक्वस सॉल्यूशन में मतलब गलित अवस्था में, गलित अवस्था में सोडियम क्लोराइड जो है आयनों के रूप में डिवाइड हो जाता है। किसके रूप में? आयनों के रूप में। ध्यान रखना, ठोस अवस्था में NaCl विद्युत का चालन नहीं करता है। ठोस अवस्था में NaCl विद्युत का चालन नहीं करता है, लेकिन गलित अवस्था में जो NaCl है आयनों में, आयनों में डिवाइड होने के कारण ये विद्युत का चालन करता है। तो कौन सा वाला ऑप्शन सही होगा? मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण, या फिर मुक्त आयन के कारण, या मुक्त अणु के कारण, या मुक्त परमाणु? तो मुक्त आयन के कारण विद्युत प्रवाहित होती है। किसके कारण भैया? मुक्त आयन के कारण विद्युत प्रवाहित होती है। चलिए, चौथा ऑप्शन है, चौथा है आपके लिए MCQ, संचालक सेल में प्रयुक्त होने वाला पदार्थ है, है ना, सीसा संचायक सेल में प्रयुक्त होने वाला पदार्थ है। कॉपर है, सिल्वर है, लेड है, सोडियम है। इसको यदि आपने पढ़ा होगा अच्छे से तो उसमें आता है लेड पदार्थ प्रयुक्त होता है। क्या प्रयुक्त होता है? लेड। चलिए आगे बढ़े। अगला पांचवा MCQs आपके सामने हाजिर है। जलीय विलयन में विद्युत धारा का सर्वोत्तम सुचालक है। जलीय विलयन में विद्युत धारा का सर्वोत्तम सुचालक है, सर्वोत्तम सुचालक फ्रक्टोज, ना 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 ना, फ्रक्टोज नहीं होगा। एसिटिक अम्ल, फ्रक्टोज तो वियोजन भी नहीं होगा इसका पूरी तरह से आयनों वगैरह में। एसिटिक अम्ल होगा लेकिन दुर्बल विद्युत अपघट्य है। अमोनिया भी नहीं होगा, ये प्रबल विद्युत अपघट्य है जो H plus और Cl minus में डिवाइड हो जाएगा। तो जलीय विलयन में विद्युत धारा का सर्वोत्तम सुचालक कौन है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल HCl होगा। मेरी बात समझे, क्या कहा? जलीय विलयन में विद्युत धारा का सर्वोत्तम सुचालक HCl है। नेक्स्ट छठवां MCQs, निम्नलिखित में निम्नलिखित में किसके विलयन निम्नलिखित में किसके विलयन से एक फेराडे विद्युत धारा के एक ग्राम परमाणु को मुक्त करेगी? निम्नलिखित में निम्नलिखित में किसके विलयन से एक फेराडे विद्युत धारा विद्युत धातु के एक फेराडे विद्युत धातु के एक ग्राम परमाणु को मुक्त करेगी? तो यहाँ पर इसका जो सही ऑप्शन है NaCl। क्या सही ऑप्शन है इसका? NaCl सही ऑप्शन होगा। निम्नलिखित में किसके विलयन से एक फेराडे विद्युत धातु के एक ग्राम परमाणु को मुक्त करेगी? तो यहाँ पर आएगा सही ऑप्शन NaCl। Then next आपके सामने हाजिर है प्लेटिनम इलेक्ट्रोड। भाई इधर आ जा। प्लेटिनम इलेक्ट्रोड द्वारा तनु H2SO4 का विद्युत अपघटन करने से कैथोड पर प्राप्त होगा। इनमें से कैथोड पर कौन प्राप्त होगा? कैथोड पर कौन सा चार्ज होगा विद्युत अपघटनी सेल के लिए? कैथोड पर कौन सा चार्ज होगा? कैथोड पर होता है नेगेटिव चार्ज, कैथोड पर नेगेटिव चार्ज होता है और एनोड पर होता है पॉजिटिव चार्ज, एनोड पर होता है पॉजिटिव चार्ज। ठीक है, तो ये किसकी बात कर रहे हैं? कैथोड पर। तो विद्युत अपघटन करने पर प्लेटिनम इलेक्ट्रॉन द्वारा तनु H2SO4 का विद्युत अपघटन करने से कैथोड पर प्राप्त होता है। कैथोड पर कौन प्राप्त होता है? यहाँ पर हाइड्रोजन प्राप्त होता है। कौन प्राप्त होगा? हाइड्रोजन। कैथोड पर क्या होगा? हाइड्रोजन। H plus ion जाएंगे और H plus electron ग्रहण करके हाइड्रोजन में कन्वर्ट हो जाएंगे। इसी प्रकार दूसरा H plus गया, वो भी हाइड्रोजन में कन्वर्ट हो गया। H और H मिलकर क्या बन जाएगा? H2 बन जाएगा। ठीक है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके हाइड्रोजन बनेगा, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके हाइड्रोजन बनेगा, H H मिलकर H2 बन जाएगा। मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए आगे बढ़े, आपके सामने हाजिर है आठवां MCQs। चलिए आपके सामने हाजिर है विशिष्ट प्रतिरोध की इकाई है। बताइए विशिष्ट प्रतिरोध, अभी आया था विशिष्ट चालकता की इकाई, अब आया आपके सामने हाजिर है विशिष्ट प्रतिरोध की इकाई है।
ठीक है, विशिष्ट प्रतिरोध की इकाई है। विशिष्ट प्रतिरोध की इकाई ओम इनवर्स है, ओम सेंटीमीटर है, या ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स है, या ओम सेंटीमीटर है। तो ओम सेंटीमीटर जो है विशिष्ट प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध की इकाई ओम सेंटीमीटर है। ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स किसकी इकाई थी? विशिष्ट चालकता की इकाई थी। चलिए आगे बढ़े। विद्युत अपघट्य के विलयन की तुल्यांकी चालकता, विद्युत अपघट्य विलयन, विद्युत अपघट्य के विलयन की तुल्यांकी चालकता इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी तनुता के बढ़ाने पर बढ़ती है। तुल्यांकी चालकता क्या होता, आ, क्या होता है इसमें? तनुता बढ़ाने पर बढ़ती है, क्योंकि, है ना, क्योंकि जो तुल्यांकी चालकता होती है, तुल्यांकी चालकता जो होती है वो विशिष्ट चालकता और आयतन V का गुणनफल होती है। तो जैसे जैसे तनुता बढ़ेगी, मतलब जैसे जैसे आयतन की मात्रा बढ़ रही है वैसे वैसे तुल्यांकी चालकता भी क्या होती है, बढ़ती है। तो आयतन की मात्रा बढ़ जाती है। तो इसका सही ऑप्शन होगा भैया डी वाला ऑप्शन सही होगा। दोनों के लिए अगर यहाँ पर मोलर चालकता या आणविक चालकता होगी तो भी यही वाला ऑप्शन जो है वो भैया सही होता। क्लियर? चलिए अगला है आपके सामने क्वेश्चन हाजिर। एक फेराडे विद्युत किसी धातु के, एक फेराडे विद्युत किसी धातु के एक ग्राम परमाणु को मुक्त कर देगी। <coughs> तो यहां पर भी वापस वही है, डबल रिपीट है। यहां पर भी NaCl के विलयन में, किसके लिए? NaCl के विलयन में। डी वाला ऑप्शन सही है। नेक्स्ट आपके सामने हाजिर है सेल स्थिरांक की इकाई है। किसकी इकाई? सेल स्थिरांक की इकाई। <clears throat> Cell स्थिरांक की इकाई। चलो कलर, चलो सेल स्थिरांक की इकाई है। सेल स्थिरांक की इकाई क्या है? <clears throat> तो ये यूनिट से याद रख लेना। सेल सेल स्थिरांक की इकाई होती है सेंटीमीटर इनवर्स। तो कहाँ पर है सेंटीमीटर इनवर्स? यहाँ वाला डी वाला ऑप्शन सही है। सेल स्थिरांक की इकाई क्या है? Centimetre inverse. नॉलेज टेस्ट चल रहा है। विद्युत अपघटनी सेल के धनाग्र, धनाग्र पर होने वाली रासायनिक अभिक्रिया। विद्युत अपघटनी सेल के धनाग्र पर होने वाली रासायनिक अभिक्रिया, ठीक है, धनाग्र पर होने वाली रासायनिक अभिक्रिया मतलब आयनन है, आ, कौन सी है? एक तो आयनन है, अपचयन है, या ऑक्सीकरण है, या जल अपघटन है। तो ऑक्सीकरण में धनाग्र मतलब वहाँ पर क्या इलेक्ट्रॉन मुक्त किए जाते हैं, तो यहाँ पर जो है ऑक्सीकरण होगा। कौन सी है? ऑक्सीकरण। यहाँ पर ऑक्सीजन की जगह लिख लीजिए ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण अभिक्रिया होगी। कौन सी अभिक्रिया होगी? ऑक्सीकरण, ठीक है। कौन सी अभिक्रिया होगी? ऑक्सीकरण। इलेक्ट्रॉन निकलते हैं वहाँ पर, इलेक्ट्रॉन दिए जाते हैं धनाग्र पर, तो कौन सी रिएक्शन होगी? ऑक्सीकरण ऑक्सीकरण अभिक्रिया।
चलिए अगला है आपके सामने, आपको ये रिएक्शन से दिख नहीं रही होगी, इस रिएक्शन को मैं लिख लेता हूँ। चलो यहाँ पे लिखा मैंने two E two F E three plus, plus लिखा एस एन टू प्लस, और ये है एक्वस में भैया, और <coughs> यहाँ लिख रहा हूँ ये भी एक्वस में ही है, यहाँ लिख रहा हूँ two F E two plus aqueous. अब यहाँ पर कोई ए प्रोडक्ट बना, तो यहाँ पर कहने का मतलब है कि ए के स्थान पर कौन सा उचित विकल्प होगा, ए के स्थान पर कौन सा उचित विकल्प होगा। क्या S N four four plus होगा, क्या एस एन थ्री प्लस होगा, क्या एस एन टू प्लस होगा, क्या एस एन जीरो होगा। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का देना लेना चल रहा है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन, तो इलेक्ट्रॉन दे कौन रहा है, ये दे रहा है, तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। ग्रहण कौन कर रहा है, ये कर रहा है, ठीक है। तो two F E three plus, two F E three plus, हाँ, तो तीन दूनी छः है यहाँ पर, इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लिए तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कम हो गई, चार हो गई। तो यहाँ पर जो है ए की जगह जो आएगा एस एन फोर प्लस आएगा, क्या आएगा, एस एन फोर प्लस। दो इलेक्ट्रॉन और दे दिए तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट टू प्लस से फोर प्लस हो गई, ठीक है। ये दे रहा है इलेक्ट्रॉन को, ठीक है, दे रहा है तो ऑक्सीकरण हो रहा है, ग्रहण कर रहा है तो कौन सा अपचयन हो रहा है, इसका ऑक्सीकरण हो रहा है, इसका क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है। तो यहाँ पर सही ऑप्शन जो है ए वाला ऑप्शन जो है बेटा जी इसका सही होगा, S N four plus is the right answer. S N four plus क्या है, सही उत्तर है। चलिए चौदह, गैल्वेनिक सेल में लवण सेतु का प्रयोग किया जाता है। भैया गैल्वेनिक सेल जो होता है भैया विद्युत रासायनिक सेल होता है, उसमें प्रयोग किया जाता है लवण सेतु का। किसका प्रयोग किया जाता है, लवण सेतु का प्रयोग किया जाता है। दो अलग-अलग पात्र होते हैं, उनके बीच में एक लवण सेतु लगा दिया जाता है जिसमें सॉल्ट भरा जाता है के सी एल का। क्यों किया जाता है, परिपथ पूर्ण करने के लिए, पहला पॉइंट। या सेल में विद्युत प्रतिरोध कम करने के लिए, कैथोड को एनोड से पृथक करने के लिए, या रासायनिक अभिक्रिया के लिए लवण ले जाने के लिए। तो भैया जब तक ये लवण सेतु नहीं होगा तब तक ये परिपथ ही पूरा नहीं होगा, इलेक्ट्रिसिटी का प्रवाह ही नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन ही सही है कि परिपथ को पूरा करने के लिए गैल्वेनिक सेल में लवण सेतु का प्रयोग किया जाता है। ओके, जय हो। अगला है आपके सामने हाजिर, प्रथम संक्रमण श्रृंखला में किस तत्व के लिए ऑक्सीकरण विभव है ना, यहां पर क्या लिखोगे आप, ऑक्सीकरण विभव का मान, ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण, और जब भी ऑक्सीकरण होता है तो इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, निकलते हैं, अपचयन होता है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण किए जाते हैं। मतलब कहने का मतलब है कोई भी मेटल है वो क्या है, इलेक्ट्रॉन का त्याग कर रही है, M two plus plus two electron. तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का निकलना मतलब क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण। तो कौन कितना आसानी से इलेक्ट्रॉन निकालेगा, है ना, ऑक्सीकरण विभव। प्रथम संक्रमण श्रेणी के किस तत्व के लिए ऑक्सीकरण विभव का मान सबसे कम है, मतलब इलेक्ट्रॉन को देने की प्रवृत्ति सबसे कम है।
क्या मैग्नीज की है, क्या एफी की है, क्या निकिल की है, या क्या कॉपर की है? सबसे छोटा आकार कॉपर का है, तो कॉपर की इलेक्ट्रॉन देने की प्रवृत्ति कम है, तो ऑक्सीकरण विभव का मान भी क्या होगा, कम होगा। किसके लिए बेटा जी? कॉपर के लिए। कॉपर के लिए ऑक्सीकरण विभव का मान सबसे कम होगा। ऑक्सीकरण विभव, अपचयन विभव, ये सारी चीज़ें रहती हैं, इनका क्रम दिया हुआ रहता है कि इनका ऑक्सीकरण विभव इतना होगा, इनका ऑक्सीकरण विभव इतना होता है, इलेक्ट्रॉन त्यागने और ग्रहण करने के आधार पर। चलिए, लोहे को संक्षारण से बचाव के लिए सबसे टिकाऊ परत है, जय हो। लोहे को संक्षारण से बचाव के लिए सबसे टिकाऊ धातु की परत, किसकी परत चढ़ाते हैं भैया? जिंक की, जस्ते की, जेडेन की परत चढ़ाते हैं। किसकी परत पढ़ाते हैं, चढ़ा, चढ़ाते हैं भैया? जिंक की परत चढ़ाई जाती है, जस्ते की परत चढ़ाई जाती है। लास्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी अभिक्रिया कैथोड पर नहीं होती है? ठीक है, कौन सी अभिक्रिया कैथोड पर नहीं होती है? जल्दी से बताइए, कैथोड पर नहीं होती है, कौन सी अभिक्रिया कैथोड पर नहीं होती है? अब इन अभिक्रियाओं में आप सिमिलरिटी देखिए, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया जा रहा है, ठीक है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया जा रहा है, मतलब ये इलेक्ट्रॉन कहाँ से मिल रहा है अपने को? कैथोड से मिल रहा है। कहाँ से मिल रहा है? कैथोड से मिल रहा है, क्योंकि कैथोड के ऊपर, कैथोड के पास कौन सा चार्ज होता है? नेगेटिव चार्ज। तो एजी प्लस इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है, तो ये भी कैथोड पर हो रही है भैया। यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया जा रहा है, तो ये भी कैथोड पर हो रही है, ये भी कैथोड पर हो रही है। यहाँ पर इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो ये वाली अभिक्रिया कहाँ पर हो रही है? एनोड पर हो रही है। तो यहाँ पर बी वाला जो ऑप्शन है वो सही ऑप्शन होगा, बी वाला जो ऑप्शन है वो सही ऑप्शन होगा, है ना। कम से कम पढ़ो, उससे ज़्यादा लिखो, उससे ज़्यादा सोचो। कॉपियाँ भर दीजिए अभी, है ना, रफ कॉपियाँ, कि बस बैठे बैठे लिखते रहो, पेन हिलाते रहो, पेन चलता रहेगा, आपकी हैंड मेमोरीज बनती रहेगी और पढ़ाई अच्छे से होती रहेगी। ओके बेटा, चलो तो, अ, सभी को बेस्ट ऑफ लक, मतलब जिनकी एग्ज़ाम चालू होने वाली है, हाफ ईयरली एग्ज़ाम और एनुअल के लिए भी बेस्ट ऑफ लक सभी को। धन्यवाद साथियों, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रॉब्लम के साथ। तब तक के लिए ओके बाय।